दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और nutureclasses के माध्यम से आज हम Geography के जो mcq हैं NCERT बेस्ड, हम उसका आज ट्वेंटी फोर्थ लेक्चर देखेंगे देखेंगे, जिसमें हम डेली बेसिस की तरह पांच क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे आज, जिसमें एक क्वेश्चन हमारा वर्ल्ड मैपिंग पे भी होगा। और ये हमारे INSTAGRAM CHANNEL की लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है लिंक, तो वहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके पहुँच सकते हैं, काफ़ी बेनिफिशियल होगा आपके लिए। तो चलिए देखते हैं आज के लेक्चर का पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, the tropical rain forest in the Amazon basin is known as. मतलब ये कह रहे हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट उष्ण कटिबंधीय वर्षावन कहाँ के? अमेज़न बेसिन के। अमेज़न जो बेसिन है उसके उष्णकटिबंधीय वर्षावन है। तो इनमें से कौन सा है जो ट्रॉप जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, मतलब अमेज़न बेसिन में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की तरह जाना जाता है? तो आपका एक तो आपका हो गया सवाना, सेकंड आपका हो गया प्रेरीज, और तीसरा आपका हो गया सेलवास, और चौथा हो गया आपका पैम्पास। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। तो देखते हैं अमेज़न बेसिन को देखते हैं पहले, तो कौन सा यहाँ पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, कौन सा ट्रॉपिकल क्या, देखते हैं इस चीज को समझते हैं, खुद से क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए। चलिए, तो ये रहे हमारे ग्रासलैंड। ये जितने भी नाम थे ये सब किसके नाम थे? ये सारे ग्रासलैंड के नाम थे। पेरीज, प्रेयरी, पैम्पास, और ये रहा आपका पैम्पास, ये आपका वेल्ड रहा। यहाँ पे आपके डाउन्स हैं, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, स्टेपीज एशिया में आपको मिलेंगे। अच्छा, ये जो सारे हैं प्रेरीज, पैम्पास, स्टेपीज और ये बेल्ड, ये सारे कौन से हैं? ये सारे टेम्परेट ग्रासलैंड हैं, टेम्परेट ग्रासलैंड है। अब उष्णकटिबंधीय कौन से होते हैं? तो देखो ये हमारी अर्थ है और अर्थ पे, अर्थ को बीच से डिवाइड कौन सी करती है? कि इमेजिनरी लाइन जिसे इक्वेटर कहते हो, और इक्वेटर के जस्ट ऊपर 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ में आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है, और नीचे 23 एंड हाफ, 23 डिग्री एंड हाफ पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जाती है, जो साउदर्न हेमिस्फीयर पे जाती है, ये वाली, ये और ये।
अगर हम मैप पे ही इस पे ही देख लें, हम्म, इस पे ड्रॉ है, अगर हम इस पे ही देख लें तो ये देखो, ये वाली जो लाइन है हमारी, ये क्या है, ये हमारी इक्वेटर है, भूमध्य रेखा। और ये ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, और ये नीचे वाली कैप्रिकॉर्न है, मकर रेखा है, कैप्रिकॉर्न मकर रेखा है। अब इसके बीच का जो भी क्षेत्र है वो क्या है, ट्रॉपिकल जोन आ जाता है। उसको क्या कहते हैं, उसको हम ट्रॉपिकल उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहते हैं, वर्षावन कहते हैं। अब इस बीच में जो ग्रासलैंड होगा वो आपका ट्रॉपिकल जोन में आ जाएगा। अब आपके पैम्पास कहाँ हैं, ये आपके अर्जेंटीना में पाए जाते हैं, तो ये तो टेम्पर्ड में आ जाते हैं, शीतोष्ण क्षेत्र में आ जाते हैं। अब यहाँ पे देखो, इस वाले मैप पे देखो तो ये सेल्वास, ऊपर आपको मिलेंगे लानोज, ये सारे क्या हैं। अब सेल्वाज आपका कहाँ है, अमेज़न बेसिन में है आपका, लानोज भी अमेज़न बेसिन में, बाकी पेम्पास आपका नीचे है, अर्जेंटीना में है। तो अगर हम आंसर देखें, प्रेरी आपने ऊपर देख लिया, प्रेरी तो किसी हाल में नहीं है। अमेज़न बेसिन की बात की जाए तो अमेज़न बेसिन पे अगर हम देखें तो ये क्या है, ये हमारा अमेज़न बेसिन है। ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है ये, तो ये अगर इसको जूम ये वाला देखा जाए कर्सर पे, तो ये क्या है, अमेज़न बेसिन है ये पूरा क्षेत्र, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे आपका है सेल्वास, ऊपर है आपका बेंजुला, यहाँ पे है आपका, आ, आपका लानोज मिलेगा, ठीक है। और नीचे आप बिल्कुल चले जाएंगे तो आपको नीचे जैसे ही जाएंगे तो नीचे आपको क्या मिलेगा, नीचे आपको बच्चों मिलेगा आपका पैम्पास, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन पे वापस चलते हैं। तो क्वेश्चन पे हम अपने चलते हैं तो देखते हैं क्या है। पहला है सवाना। सवाना आपने देखा ये अफ्रीका रीजन में पाया जाता है। ये वाला जो है ये क्या है, ये सवाना है, ये आपको अफ्रीका, लेकिन सवाना कैसा है, ये है, ये भी उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में ग्रासलैंड है आपका, घास स्थल है, लेकिन ये आपका अमेज़न बेसिन में नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो सवाना तो नहीं होगा क्योंकि ये आपको अफ्रीका साइड मिलेगा, अफ्रीका में मिलेगा, वो भी कहाँ पे, ट्रॉपिकल जोन में। प्रेरीज आपने देखा, प्रेरीज आपके कहाँ मिलते हैं, प्रेरीज एक टेम्परेट ग्रासलैंड है और ये आपके मिलते हैं नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। आपके नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में भी कहाँ, आपके अमेरिका में मिलेंगे, यूएसए में मिलेंगे, मैक्सिको में आपके मिल जाएंगे, मैक्सिको में मिल जाएंगे। सेल्वा आपका आंसर हो जाएगा। सेल्वा आपने अभी मैप पे देखा, सेल्वा क्या है, ये वाला जो पार्ट है ये सेल्वा है और ये आपका क्या है, अमेज़न बेसिन में पाया जाता है। पैम्पास आपने देखा, ये आपके अर्जेंटीना में पाए जाते हैं और ये टेम्परेट ग्रासलैंड है, शीतोष्ण कटिबंधीय घास क्षेत्र है, टेम्परेट ग्रासलैंड है।
तो आंसर आपका क्या हुआ? सेल्वा। और सेल्वा के जस्ट ऊपर आपका लानोज पाया जाता है। लानोज भी क्या है? वो भी एक ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है। ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल से मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में ही पाया जाता है। ये जो वाला ये पार्ट है ना, ये, ये आपका लानोज है, लानोज ये आपका वेनेजुएला में पाया जाता है, वेनेजुएला और कोलंबिया के क्षेत्रों में देखने को मिलता है। तो उम्मीद करता हूं आपने क्वेश्चन अच्छे से किया होगा अटेंड। तो चलिए बाकी ग्रासलैंड, अभी मैप बेस्ड क्वेश्चन था पूरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, horizontal transfer of heat is known as, मतलब जो आपकी ऊष्मा है, ऊष्मा है जिसे हीट कहते हो, अब ऊष्मा का क्षैतिज ट्रांसफर मतलब क्षैतिज संचरण होना, संचरण होना, संचरण, संचरण होना, थोड़ा शुद्ध हिंदी मतलब कह सकते हो। देखो एक तो ऐसा चलता है, ये हो गया आपका हॉरिजॉन्टल, और एक नीचे से ऊपर की ओर चलता है, ये हो गया आपका वर्टिकल। ये कैसा हो गया? ऊर्ध्वाधर हो गया, वर्टिकल हो गया। ये कैसा हो गया आपका? हॉरिजॉन्टल आपका ट्रांसफर हो गया क्षैतिज जोंटल। तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन समझ में आया गया होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। पहला जो ऑप्शन दिया गया वो एडवेक्शन, जिसे हिंदी में कहते हैं अभिवहन। और दूसरा ऑप्शन है आपका कन्वेक्शन, कन्वेक्शन को कहते हैं संवहन। और तीसरा है आपका कंडक्शन, कंडक्शन को कहते हैं चालन। और फिर है इलिप्टिकल लाइन, ये आपका ऐसे करके इलिप्टिकल लाइन में कन्वर्ट हो जाता है। और एक आपका ट्रांसफर और होता है जिसका नाम है रेडिएशन, वो ऑप्शन में नहीं रखा है, जिसे विकिरण कहते हैं। चलिए तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब चार ऑप्शन आपके सामने हैं, क्वेश्चन आप समझ चुके हैं, तो क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए हम देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो चार आपके ऑप्शन है, एक तो आपकी एडवेक्शन है, कन्वेक्शन है और कंडक्शन और इलिप्टिकल लाइन है। तो चलिए आंसर तो आपने देख लिया, एडवेक्शन है। एडवेक्शन क्या होता है? एडवेक्शन का मतलब होता है कि horizontal transfer of heat is known as advection. और इसमें हीट क्या होती है? ट्रांसफर होती है, is not powered by the variation in the density but rather requires an outside forces. मतलब ये कह सकते हैं एडवेक्शन में क्या होता है, अगर हम एडवेक्शन की बात करें जैसे अभिवहन कहते हैं, और एडवेक्शन में हॉरिजॉन्टल फ्लो होता है, जो हीट होती है आप मतलब जो एयर का फ्लो होता है वो कैसा होता है, या हीट का फ्लो होता है, हीट कैसी फ्लो होती है, हॉरिजॉन्टली फ्लो होती है।
जैसे आपने देखा होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, मतलब हमारे इंडिया का जो नॉर्दर्न पार्ट है, जहाँ यूपी, बिहार इस साइड का जो पार्ट है, यहाँ पे गर्मियों के टाइम पे एक ड्राई, बहुत ही ड्राई शुष्क हवा चलती है, ड्राई विंड चलती है, जिसे हम लू कहते हैं। अब लू क्या है? जो भी विंड चलती है वो कैसे चलती है? अगर वो हॉरिजॉन्टली चल रही है तो horizontally wind high pressure to low pressure चलती है, लो प्रेशर चलती है। और वहीं वर्टिकली अगर विंड चलेगी तो कैसी चलेगी? Low pressure to high pressure चलती है। ये विंड का मतलब आ, कह सकते हैं एक विंड का फ्लो होता है कि विंड ऐसे high pressure to low pressure चलती है हॉरिजॉन्टली, और वर्टिकली आपकी low pressure to high pressure देखने को मिलते हैं। तो एडवेक्शन में कहा गया कि एडवेक्शन में जो आपकी आ, जो एयर है, अब एयर कैसी चलती है? हॉरिजॉन्टल चलती है। अब उसके सारे आपकी हीट भी ट्रांसफर होती है, तो हीट कैसी ट्रांसफर होती है? हॉरिजॉन्टली ट्रांसफर होती है। तो आंसर आपका क्या हो गया? एडवेक्शन हो गया। उम्मीद करता हूं समझ में आएगा। अब हम दूसरा ऑप्शन समझ लेते हैं, कन्वेक्शन। कन्वेक्शन मतलब होता है संवहन, और कन्वेक्शन जो होता है लिक्विड और गैस में ही हीट का जो हीट है वो कन्वेक्शन द्वारा संचरित होती है। यहां पर क्या है, लिक्विड और गैस में जो हीट होती है केवल दो ही फॉर्म में होती है, लिक्विड एंड गैस। इन दो ही फॉर्म में क्या होती है, हीट होती है, वो क्या होती है, ट्रांसफर होती है। अब ट्रांसफर कैसे होती है? कन्वेक्शन के थ्रू। इसमें अब इस प्रोसेस में हीट क्या करती है, एक एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे क्या करती है, लिक्विड या जो गैस है उसके द्वारा ट्रांसफर होती है, इसे कन्वेक्शन कहते हैं। अब आप देख रहे होंगे मैप, इससे अगर फिगर में देखें कन्वेक्शन, यहाँ पे क्या होता है, जब हीट बहुत ज्यादा पड़ती है तो कन्वेक्शन प्रोसेस देखने को मिले। ये कैसी होती है, ये वर्टिकली होती है, जस्ट जस्ट जो आपका एडवेक्शन है उसके अपोजिट होती है, वर्टिकली होती है, ऊर्ध्वाधर होती है। कि जब यहाँ सन रेज पड़ी, ये पोर्शन हीट हुआ और यहाँ से high low pressure to high pressure heat कैसे होगी, ऊपर वर्टिकली मूव करने लगी यहाँ पे। अब जब मूव करेगी तो मॉइस्चर भी होगा इसके साथ में, ठीक है। तो लिक्विड और गैस में मूवमेंट ये प्रोसेस देखने को मिलती है आपको कन्वेक्शन। अब एक प्रोसेस हमारी और बची जिसे कहते हैं कंडक्शन। कंडक्शन किसे कहते हैं? कंडक्शन जिसे हम कहते हैं, हिंदी में कहते हैं चालन। और कंडक्शन में क्या होता है, मीडियम की जरूरत पड़ती है। अच्छा, कन्वेक्शन में भी मीडियम की जरूरत, कंडक्शन में क्या होता है, मीडियम की जरूरत पड़ती है। जैसे आप एक ये आयरन रॉड है, आयरन रॉड है। अब इस आयरन रॉड को एक तरफ आप क्या करो, एक तरफ आप हीट है, ये कोई फ्लेम जल रही है, फ्लेम है, फायर। तो आप ये वाली अगर यहाँ पे इधर गर्म कर रहे हैं तो थोड़ी देर बाद आपको पता लगेगा ये वाला जो बी वाला पार्ट आप फ्लेम के ऊपर रखे हुए हो तो आप थोड़ी देर बाद महसूस करोगे कि ए वाले पार्ट भी गर्म हो गया, आप एकदम उस रॉड को छोड़ दोगे। अगर उसमें कोई भी आ, मतलब आपका जैसे जो बैड कंडक्टर होता है या कह सकते हैं इंसुलेटर होता है, आई थिंक कुचालक, जो हीट का कुचालक जिसमें जैसे वुड है आपकी, तो इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, प्लास्टिक है इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता। तो वुड है तो वुड का है, अगर यहाँ पे वो हैंडल लगा हुआ तो कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, यहाँ तक आएगी वापस हो जाएगी। लेकिन अगर केवल रॉड है और उस रॉड को इधर गर्म कर रहे हो, इधर अपने आप हीट हो जाएगी, आप छोड़ दोगे तो एक मीडियम के थ्रू होती है हीट, तो इसको कहते हैं कंडक्शन। अब एक होते हैं रेडिएशन। रेडिएशन में क्या होता है? रेडिएशन ये होता है जिसे विकिरण कहते हैं। सन रेज नीचे पड़ी और सन रेज कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है इसमें, मतलब मीडियम की आवश्यकता ही नहीं है किसमें, रेडिएशन में। और क्या होता है, दूसरा प्लेस अपने आप हीट हो जाता है। अब जैसे सन रेज पड़ती है, सबसे अच्छा एग्जांपल है कि सन रेज पड़ती है अर्थ पे, तो क्या होता है, कोई मीडियम थोड़ी है जिसके थ्रू आती हैं, वो तो सीधी आती हैं हमारे एटमॉस्फेयर में एंटर करती हैं और लैंड और वाटर पार्ट पे पड़ती हैं और क्या होता है, ये हीट हो जाता है। ठीक है, तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये आपको तीनों ही प्रोसेस समझ में आई होंगी। इलिप्टिकल लाइन का कुछ नहीं है, ये एक फॉर्म में है ऐसे, ठीक है। तो चलिए कोई ऑप्शन नहीं है। हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर ऑफ हीट ये तीन टाइप की होती है, कन्वेक्शन, कंडक्शन और आपकी एक रेडिएशन होता है। और एडवेक्शन में क्या होता है, एडवेक्शन में हीट क्या होती है, ट्रांसफर करती है वायु, जब जो एयर होती है विंड आपकी हॉरिजॉन्टली मूव करती है, high pressure to low pressure in horizontal, तो आपकी एडवेक्शन कहते हैं। जैसे आपकी जो भी विंड चलती है आपके अर्थ पे, तो वो क्या है, आपके एटमॉस्फेयर में सारी जो विंड चलती है वो क्या है, वो एडवेक्शन का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which one of the following rivers does not originate in India. मतलब इनमें से चार रिवर दी गई, चार में से एक आपकी रिवर है सतलज, चेनाब, ब्यास एंड रावी। अब इनमें से एक है जो आपकी इंडिया में ओरिजिनेट नहीं होती है, जिसका जो सोर्स पॉइंट है वो इंडिया में नहीं है। तो इनमें से कौन सी रिवर है जिसका सोर्स पॉइंट इंडिया में नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है और क्वेश्चन आप समझ चुके हुए, नॉट ओरिजिनेट इंडिया पूछा हुआ है। तो तीन तो इंडिया से ओरिजिनेट होती हैं, बाकी एक नहीं होती है। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए, इसके बाद हम देखते हैं इसका आंसर। तो ये रहा हमारा मैप। अब हम मैप पे अगर देखें तो आपको आंसर पता लग गया होगा कौन सी है, सतलज। तो देखो सबसे पहले अगर हम देखें अपने मैप बेस पे सतलज के बारे में बात करें तो जो सतलज रिवर है हमारी, हम्म, यहाँ पे देखो एक सेकेंड, ये मैप पे भी दिया गया है। हाँ, अगर हम सतलज की बात करें तो सतलज का सोर्स पॉइंट कहाँ से है, ये कहाँ से निकलती है? सतलज का जो सोर्स पॉइंट है वो आपका बेटा कहाँ से है? वो राकस ताल तिब्बत में है। तिब्बत में एक लेक है राकस ताल, इस लेक से क्या निकलती है? सतलज निकलती है। अब देखो इस लेक से क्या है, यहाँ से सतलज निकली और सतलज यहाँ से निकलने के बाद क्या करती है, सिपकिला पास से आंध्र प्रदेश, वो हिमाचल प्रदेश में एंटर करती है। इसके बाद ये पंजाब जाती है, पंजाब के बाद ये पाकिस्तान में घुस जाती है और पाकिस्तान के बाद ये क्या करती है, इधर से जो आपकी इंडस रिवर आती है और इंडस रिवर में अपना पानी ड्रॉप कर देती है। ये तो सतलज है। क्या है ये? ये है सतलज। कहाँ से निकलती है? ये निकलती है आपकी राकसताल, और कहाँ है ये? ये आपकी तिब्बत में। तो चलिए दूसरा ऑप्शन है आपका चेनाब। चेनाब आपकी कहाँ से निकलती है? अगर चेनाब की बात की जाए तो चेनाब आपकी निकलती है Baralacha pass, near the Baralacha pass, Baralacha pass, Baralacha दर्रा है। ये कहाँ है? ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में, वहां से निकलती है चेनाब। तो मतलब ये तो यूपी से निकलती, उत्तर प्रदेश से, वो सॉरी इंडिया से निकलती है। और ब्यास की बात करें, ब्यास और रावी ये दोनों कहाँ से निकलती हैं? ब्यास और रावी आपकी रोहतांग पास से निकलती हैं, रोहतांग, रोहतांग पास। और ये रोहतांग पास भी आपके हिमाचल प्रदेश में है, यहाँ से निकलती है, मतलब ये भी इंडिया से निकलती है। तो केवल सतलज है जो इंडिया से नहीं निकलती है, तो ऑप्शन आपका हो गया सतलज। और ये तीनों, ये चारों क्या हैं? ये चारों, एक और है झेलम, ये पांचों मिला के किसकी हैं? इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी हैं। और इंडस रिवर में ये कहाँ जाती हैं? ये पाकिस्तान में सतलज में मिक्स हो जाती हैं, और सतलज के बाद फिर ये सतलज जाके क्या करती है, इंडस रिवर में मिठानकोट में जाके, मिठानकोट, मिठानकोट में जाके ये इंडस रिवर में सबमर्ज हो जाती है। कौन? सतलज रिवर। अच्छा, इस पे यूपीएससी ने अभी 2021 में जल्दी में क्वेश्चन पूछा एक प्रारंभिक परीक्षा में, तो एमसीक्यूज इस पे पूछा था कि नदियां दी गई थी कि चार नदियां, यही चारों ऑप्शन दिए गए थे, बोला था इनमें कौन सी रिवर है जो आपकी आ, मतलब जो रिवर में पानी गिरता जाके है, मिक्स हो जाती जाके, मतलब कह रहा है कि सतलज, चिनाब और ये सारी जाके आपकी आ, इसमें मिक्स हो जाती हैं, या ठीक है, तो इसका उसका आंसर भी सतलज ही था, क्योंकि जितनी भी ये रिवर आती हैं, ऊपर से आपकी झेलम आती है, नीचे से आपकी फिर चिनाब आती है, रावी आती है, ब्यास आती है, और ये सब जाके पाकिस्तान में, पाकिस्तान में जाके ये क्या करती हैं, ये सतलज में गिरती जाके हैं, और फिर सतलज का पानी आगे जाके इंडस में मिल जाता जाके है। तो सतलज में ये सारी गिरती हैं। सतलज से ही एक हमारे यहाँ से निकाली गई एक इंदिरा गांधी कैनाल निकाली गई, जो पश्चिमी राजस्थान को काफी हरा भरा हो गया। यहाँ पे वहां के आसपास की जो मिट्टी थी वो थोड़ा उपजाऊ हो गई, अब उपजाऊ हो गई, वहां पे हरा भरा लोग बस गए थोड़ा, ठीक है, डेजर्ट एरिया कन्वर्ट हो गया। तो इतना देखो इसका फायदा मिला। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा लक्षद्वीप के ऊपर। Lakshadweep group has a total number of how many island, मतलब लक्षद्वीप पहली बात तो क्या है, ये हमारा यूनियन टेरिटरी है, एक केंद्र शासित प्रदेश है भारत का, केंद्र शासित प्रदेश है, और ये भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है जो 32 किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। ये तो इंफॉर्मेशन एक हो गई। क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन हमारा ये है बेटा कि लक्षद्वीप जो ग्रुप है वो कितने आइलैंड से मिलके बना हुआ है। एक आइलैंड की चैन टाइप की है यहाँ पे, और जब कोई जगह है मैनी टाइप्स ऑफ, मतलब बहुत सारे आइलैंड से मिलके बनती है तो उसको आर्कीपेलागो कहते हैं। तो 25 आइलैंड से मिलके बना है, 36 आइलैंड से मिलके बना है, 53 आइलैंड से मिलके बना है और 62 आइलैंड से मिलके बना है। इस बारे में वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से अटेंड कीजिए। अब लक्षद्वीप किस आइलैंड है, तो किस ओशियन या सी में है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये भारत की सबसे छोटी टेरिटरी है, यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। अभी हाल ही में ये जैविक खेती के लिए 100% सिक्किम के बाद ये पहली यूनियन टेरिटरी है। सिक्किम तो स्टेट है, ये पहली यूनियन टेरिटरी है भारत की जो, जो जैविक खेती के लिए 100% जैविक खेती यूज कर रही है, तो उसके लिए भी इसको मतलब, तो चलिए देखते हैं। ये रहा हमारा लक्षद्वीप, ये रहा लक्षद्वीप। अगर लक्षद्वीप को मैप पे देखा जाए तो देखो ये रहा भारत, ठीक है। अब भारत का ये जो केरल वाला, ये जो कॉस्ट दिख रहा केरल है, केरल के अगर हम लेफ्ट में जाएं तो अरेबियन सी पड़ेगा, अरेबियन सी में आपको मिलेगा लक्षद्वीप। कम से कम 200 किलोमीटर दूर जाएंगे केरल के अरेबियन सी में, वेस्ट की तरफ जाएंगे तो आपको छोटे छोटे आइलैंड्स मिलेंगे। ये आपको दिख रहे होंगे, ये आपका कौन सा है, ये वाला आइलैंड, ये सारे, ये जितने भी आइलैंड मिल रहे हैं तो इनको क्या कहते हैं, इनको लक्षद्वीप के, ये सारे। और ये टोटल कितने हैं, 36 आइलैंड है। कितने बेटा है, 36 आइलैंड है। और लक्षद्वीप की कैपिटल कहाँ पे है, एक छोटे से आइलैंड पे है जिसका नाम है कवराती, ठीक है।
चलिए तो हम अपने क्वेश्चन पे एक बार पहुंचते हैं। तो कितने आइलैंड से मिलके बना है? 36 आइलैंड। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? 36 आइलैंड से मिलकर हमारा लक्षद्वीप आइलैंड है। और ये क्या है? मलयालम भाषा में लक्षद्वीप, मलयालम कहाँ की लैंग्वेज है? ये केरल की लैंग्वेज है। मलयालम और संस्कृत में इसका मतलब होता है hundred thousand, hundred thousand island. ठीक है, अब हम थोड़ा लक्षद्वीप के बारे में जान लेते हैं। तो लक्षद्वीप क्या है? सबसे smallest union territory of India है, इंडिया की सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। और ये एक आर्कीपेलागो, आर्कीपेलागो हमने बता दिया है, जब छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर कोई देश या कोई जगह बनती है तो उसको हम आर्कीपेलागो कहते हैं। जैसे दुनिया का सबसे बड़ा आर्कीपेलागो कौन सा है? इंडोनेशिया है। ठीक है, जापान क्या एक आर्कीपेलागो कंट्री है, छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर बनी हुई है। ठीक है, तो वो आर्कीपेलागो कहते हैं उसे। तो ये भी आप एक नया टर्म सीख गए होंगे, आर्कीपेलागो किसे कहते हैं। तो 36 आइलैंड्स विद एन एरिया 32 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इस 36 आइलैंड में 12 एटॉल मिलेंगे। एटॉल क्या होते हैं? हम एटॉल को अगर हम देखें मैप पे तो देखो ये होते हैं हमारे एटॉल। अगर हम थोड़ा जूम करें लक्षद्वीप पे, ये, ये जो दिख रहे हैं ना आपको, ये होते हैं अटॉल। तो ये 12 एटॉल और 3 रीफ से मिलके बना है। 5 यहाँ पे सबमर्ज बैंक मिलेंगे आपको जो सबमर्ज हो चुके हैं, और 10 इनहैबिटेड आइलैंड मिलेंगे जिसपे कोई नहीं रहता है, बंजर पड़े हुए हैं, वो 10 आपको आइलैंड ऐसे मिलेंगे। तो हम बात करें the island have total area 32 square kilometre है। तो द कैपिटल इज कवरावती और ये अरेबियन सी में पाया जाता है। Abundant of flora and fauna and absence of rust rust life style. यहाँ पे मतलब लोग बहुत कम है, तो यहाँ पे रश ज्यादा, आपको भीड़ भाड़ नहीं देखने को मिलती है। अच्छा, यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन और है, केवल यहाँ पे बीएसएनएल और एयरटेल ने ही अपनी टेलीकम्युनिकेशन सर्विस जो है प्रोवाइड कराई है। केवल वहां पे कवरावती, अगत्ती आइलैंड, यहीं पे अपनी सर्विस प्रोवाइड कराई है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम मैप पे अगर इसको देखें थोड़ा और, ये कवरावती है और ये नीचे। अब अच्छा एक क्वेश्चन और बनता है, 9 डिग्री चैनल। तो 9 डिग्री चैनल किसको किसको? लक्काद्वीप और मिनिकॉय। ये मिनिकॉय को क्या करता है कि बीच से पास होता है 9 डिग्री चैनल। 9 डिग्री चैनल का मतलब होता है 9 डिग्री लैटिट्यूड है, ये एक लैटिट्यूड है। और वहीं 8 डिग्री चैनल जो पास होता है वो कहाँ है? मिनिकॉय और किसके बीच में होता है? मालदीव के बीच में पास होता है। यहाँ पे भी क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो चलिए, तो हमने देखा लक्षद्वीप के बारे में, ये पूरा हमारा लक्षद्वीप का पूरा डेटा है जो भी है। ठीक है, तो आपने देखा होगा सारा, और ये इंफॉर्मेशन और है लक्षद्वीप की। ऑल आइलैंड्स आर 220 या 400 kilometre, 440 kilometre away from the coastal city of the Kochi in the Kerala. Kerala के कोची सिटी से ये 220 या 440 किलोमीटर दूर है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लास्ट क्वेश्चन है, write down in the following statement तो Tropic of Capricorn passes through five African countries with South Africa. मतलब यहाँ पे कह रहा है जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है वो पास होती है आपकी पाँच अफ्रीकन कंट्री से, passes through five African countries with South Africa. ये पहला स्टेटमेंट है कि जो आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मतलब मकर रेखा।
नहीं।
अब जो आपकी मकर रेखा है वो कह रहा पास हो रही है अफ्रीका के पाँच कंट्री से और उसमें आपका साउथ अफ्रीका भी इंक्लूड है। ये तो पहला स्टेटमेंट था। चलिए दूसरा स्टेटमेंट है अगुलहास करंट।
जी।
अगुलहास एक वाटर करंट है, एक कोल्ड, और कह रहा है ये कोल्ड वाटर करंट है। अच्छा ये इसका की पॉइंट है, कैसी है? एक कोल्ड वाटर करंट है, ऐसा कह रहा है कि which is the passes through the Mozambique channel. और ये कहाँ से पास होती है? मोजाम्बिक चैनल से पास होता है। चैनल मतलब दो, आ, एक छोटी नैरो स्ट्रिप टाइप का, तो उसे चैनल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन बताना, इनकरेक्ट नहीं बताना, ओनली वन टू एंड बोथ। तो वीडियो को पॉज कीजिए, अगर आपने अच्छे से मैपिंग देखी है तो आप इस क्वेश्चन को कर ले जाएँगे। अफ्रीका कॉन्टिनेंट तक आपने अगर अच्छे से मैप पे देखा है तो आप इसको अटेंड करने कोई आपको दिक्कत नहीं होगी।
जीरो फाइव जीरो
तो चलिए हम देखते हैं इसका आंसर क्या है फिलहाल। हम्म, ये रहा हमारा अफ्रीका का मैप। अब अफ्रीका के मैप पे देखें अगर तो बच्चों यहाँ पे क्या दिखेगा, ये है आपका अटलांटिक ओशियन, ठीक है, और यहाँ से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, को कैप्रिकॉर्न सॉरी, यहाँ से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास होती है और ये जाती है आपकी नामीबिया, नामीबिया से बोत्सवाना, बोत्सवाना से फिर आपकी साउथ अफ्रीका में एंटर करती है, साउथ अफ्रीका से फिर मोजाम्बिक में, और मोजाम्बिक के बाद आपकी मेडागास्कर में जाती है। तो ये कितनी कंट्री हो गई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, मतलब और क्या साउथ अफ्रीका। तो पहला स्टेटमेंट तो हमारा करेक्ट हो गया। अब दूसरा है कि Agulhas current, Agulhas current this is right कि अगुलहास करंट क्या है, अगुलहास करंट आपकी ये है मोजा, ये क्या है आपका मोजाम्बिक चैनल है, और मोजाम्बिक चैनल से ही पास होती है आपकी कौन सी, अगुलहास करंट। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है कि अगुलहास करंट क्या है, ये आपकी इक्वेटर से पोल्स की तरफ फ्लो करती है, इसलिए ये एक वार्म करंट है। कैसी है, वार्म वाटर करंट है, कोल्ड नहीं है, क्योंकि ये पोल से इक्वेटर की तरफ नहीं जाती है। इसकी डायरेक्शन क्या है, इसकी डायरेक्शन बेटा अगुलहास करंट की कैसी है, इसकी डायरेक्शन आपकी इक्वेटर टू पोल है, तो ये वार्म करंट है ना कि कोल्ड करंट है। तो दूसरे में की पॉइंट क्या था, कोल्ड वाटर करंट है, कोल्ड वाटर नहीं वार्म करंट। बाकी सब सही था, मोजाम्बिक चैनल से पास होती है। तो हमारा ऑप्शन क्या बनेगा, ओनली वन, क्योंकि हमें करेक्ट पूछा गया है, यहाँ पे गौर करना जरूर, ठीक है, कभी कभार यहाँ पे इनकरेक्ट भी दिया जाता है, तो ठीक है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, ए ओनली।
तो ये आज आपके पाँच क्वेश्चन थे जिसमें आपने क्या क्या देखा, जिसमें आपने tropical rain forest in Amazon basin इसको समझा, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर ऑफ हीट इनको समझा, तीन फॉर्म थी, रेडिएशन, कन्वेक्शन, कंडक्शन और एडवेक्शन, ठीक है, इनको समझा। इसके बाद आपने जो हमारी इंडस रिवर थी उसकी जो ट्रिब्यूटरी है सतलज, ये सब इनको देखा कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, तो इनके बारे में जाना। और ये हमारे लक्षद्वीप के बारे में थोड़ा तुमने जाना कि कितने आइलैंड से मिलकर बना, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मेंशन है। और, और हमारा ये वर्ल्ड मैप पे बेस्ड क्वेश्चन था, आज अफ्रीका कॉन्टिनेंट पे बेस्ड क्वेश्चन था, तो आपने इसको समझा। तो चलिए, ये हमारी TELEGRAM CHANNEL LINK है, यहाँ पे आपको वीडियो की लिंक और, अ, पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी, और भी आपके जो लेक्चर हैं उसकी विद पीडीएफ आपको इसी TELEGRAM CHANNEL पे मिलेगी, इस पे आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन सारी चीज़ें अवेलेबल होती रहेंगी। ये हमारा INSTAGRAM CHANNEL है जिसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है, जहाँ पे आप डायरेक्ट क्लिक करके पहुँच सकते हैं। और यहाँ पे हम डेली बेसिस पे क्विजेस डालते हैं करंट बेसिस पे, और यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। तो इसी प्रकार हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। तो इसी नोट पे हम अपनी वीडियो को फिनिश करते हैं। God bless you all and जय हिंद।